नमस्कार दोस्तों, SAN KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। क्या आपने कभी नमक पारे खाई है? नमक पारे खाने में बहुत ही टेस्टी होती है, यह बहुत ही क्रंची होती है। आप इसे आसानी से झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। खासकर namak para बच्चे लोग को बहुत पसंद आता है, लेकिन बच्चे हो या बड़े, इसे खाना कौन नहीं चाहेगा। ये है ही इतना Crispy और क्रंची, जिसके कारण इसके सभी लोग दीवाने हो जाते हैं। इस बरसात के मौसम में गर्मा गर्म कड़क चाय और नमक पारे मिल जाए तो मज़ा ही आ जाए। तो चलिए नमक पारे बनाना शुरू करते हैं। namak para बनाने के लिए मैं यहाँ पे एक कटोरी मैदा को ले ली हूँ। अब मैं जमाइन को अच्छी तरह से हाथों से मसल लेती हूँ और उसमें मैं डाल देती हूँ। अब मैं काला जीरा को भी लेके मसल लेती हूँ और डाल देती हूँ। इससे हमारा स्वाद namak para का बहुत ही अच्छा आएगा। अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक को डाल देती हूँ और दो तीन चम्मच के अंदाज से मैं इसमें रिफाइंड को डाल दी हूँ। आप यहाँ पे घी की भी डाल सकते हैं, मैं यहाँ पे रिफाइंड डाली हूँ और इसे अच्छी तरह से मैं मिला लेती हूँ। आप इसे अच्छी तरह से मिलाएं, इसे हमारा namak para अच्छा बनकर तैयार हो। आप देख सकते हैं कि मैदा मुट्ठी बंद करने से हमारा मैदा अच्छी तरह से जुड़ जाता है, यानी कि हमारा रिफाइंड का मात्रा सही है। अब मैं इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। अब मैदा में मैं थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के इसे अच्छी तरह से मैदा को गूँथ लेती हूँ। आप इसमें धीरे-धीरे पानी डालें, इससे हमारा मैदा अच्छी तरह से गुथ जाएगा। एक बार डालने से मैदा हमारा गीला हो जाएगा। आप इसे अच्छी तरह से गूँथ लें। मैं डो को अच्छी तरह से बना ली हूँ। अब मैं इसे थोड़ा सा और इसे डो को अच्छी तरह से मिला लेती हूँ। अब मैं इसे छोटे-छोटे टुकड़ों में बना लेती हूँ। ऐसे हाथ के हथेली से गोल गोल कर लेती हूँ। मैं सारे मैदा को छोटे-छोटे लोई बना ली हूँ और इसे मैं बेल लेती हूँ। इसमें रिफाइंड डाल के इसे अच्छी तरह से पतला पतला करके बेल लें।
मैं इसे अच्छी तरह से बेल ली हूँ। आप देख सकते हैं कि ये कितना पतला है और मैं इस पर रिफाइन को लगा लेती हूँ। ऐसे मैं दूसरे भागों में मोड़ लेती हूँ और मैं फिर दूसरे भागों में मोड़ लेती हूँ। ये पराठा के तरह हो गया है शेप में। हम इसे हल्का बेलन को चला लेती हूँ। अब मैं इसमें कांटे वाला चम्मच से इसे मैं धीरे धीरे इसमें छेद कर लेती हूँ। इससे हमारा namak para कुरकुरा बनकर तैयार होगा। अब मैं दूसरे भी इसी तरह बेलन से पतले करके बेल लेती हूँ। आप इसे अच्छी तरह से बेल के इसमें रिफाइन लगा के और इसे मैं मोड़ लेती हूँ। फिर दूसरे तरफ़ भी मोड़ लेती हूँ। ऐसे मोड़ के हल्के बेलन को मैं चला देती हूँ। ऐसे चम्मच से मैं इसमें थोड़ा थोड़ा छेद कर देती हूँ। इससे हमारा Crispy बनकर तैयार होगा। मैं सारे namak para को अच्छी तरह से बना ली हूँ और मैं कढ़ाई को चढ़ा दी हूँ। कढ़ाई हमारा गर्म हो गया है। मैं इसमें रिफाइन को डाल देती हूँ। इसे अच्छी तरह से गर्म कर ली हूँ। अब मैं इसमें namak para को डाल देती हूँ। इसे मैं लो फ्लेम पर अच्छी तरह से इसे पका लेती हूँ। मैं इसे दो तीन मिनट तक इसी तरह छोड़ देती हूँ। तब मैं इसे धीरे धीरे मिला के इसे मैं पलटा लेती हूँ। आप इसे अच्छी तरह से पलटा के इसे पका लें। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें। आप देख सकते हैं कि हमारा namak para अच्छी तरह से पक गया है। अब मैं इसे निकाल लेती हूँ। इसी तरह मैं सारे namak para को निकाल लेती हूँ। इसमें फिर मैं namak para को डाल के इसे अच्छी तरह से मैं पका लेती हूँ। आप इसे सावधानी से डालें ताकि हमारा तेल जो है उड़ के ना पड़े। आप इसे अच्छे से निकाल लें। हमारा सारा namak para बनकर तैयार है। अब मैं इसे प्लेट में निकाल लेती हूँ। ये देखिए दोस्तों, हमारा namak para देखने में कितना अच्छा लग रहा है, खाने में उतना ही Crispy और क्रंची है। अब आप चाय और namak para का आनंद ले सकते हैं। इसे nimki और namak para के नाम से जाना जाता है। आप लोग इसे क्या कहते हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। हमारी ये रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। और मैं आप लोगों के लिए नई रेसिपी क्या बनाऊं कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। मैं उम्मीद करती हूँ कि हमारी ये छोटी सी कोशिश आप सभी को अच्छी लगी होगी। तो मिलते हैं आप सभी से एक नई वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और अपना ख्याल रखें और स्वस्थ रहें।